दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाल आपके लिए दोस्तों आज हम आपको एक ऐसे बिजनिस आइडिया के बारे में बताएंगे जो एक बार जमने के बाद आपको पूरी लाइफ अच्छी आमदनी देता रहेगा आज हम बात करेंगे कील बनाने के बिजनस के बारे में जैसा कि हम सब जानते है कील हर घर और हर छोटे बड़े काम में इस्तेमाल होती है वहीं फरनिचर वगेरा बनाने वाले कारीगर दिन में लाखों कीलों का इस्तेमाल करते हैं ऐसे में इंकी मांग पूरे साल एक जैसी बनी रहती है। आप चाहे तो इसे घर से शुरू कर सकते हैं। लेकिन इसे मार्कित में दुकान किराये पर लेकर शुरू करना बहतर रहता है। एक में कील बनती है और दूसरे मशीन में ये पोलिश किया जाता है। एक में जाता है। एक में जाता है। दुकानों और मशीनों का पूरा सेट अप होने के बाद आपको कील बनाने के लिए कच्चा माल यानि रोब मटेरियल लेना होगा। इसके लिए काम आने वाली आवश्यक सामगरियों में नेल वाया है। इसका प्रयोग करके विभिन तरह के कील बनाए जाते हैं। ये वाया अलग-अलग प्रॉस सेक्शन में पाया जाता है। इसलिए आप अपने द्वारा बनाए जाने वाले कील के अनुसार वाया खरीच सकते हैं। इस वाया को भी आप उनलाइन मंगवा सकते हैं। मशीन और रोब मीटीरियल लेने के बाद बात आती है अब कील बनाने की। तो कील बनाने की मशीन पूरी तरह आटोमेटिक होने की वजह से कील बनने की प्रक्रिया बहुत आसान हो जाती है। की जरूरत नहीं पड़ती सिर्फ एक आदमी आराम से इस मशीन की देखरेक कर सकता है। अब बात करते हैं इस बिजनस को शुरू करने में कुल लागत कितनी आएगी। इसमें उपयोग होने वाले नेलवाय की कीमत 30,000 से लेकर 40,000 प्रती टन है और मशीन सैट की कीमत कम से कम 3 से लेकर 4,000,000 तक की होती है। इस तरह ये बिजनस शुरू करने के लिए कम से कम 5,000,000 रूपय की जरूरत होती है। जिसमें इलेक्ट्रिसिटी और मशीनरी वगेरा सभी कुछ शामिल होता है। एक किलो कील बनाने के लिए कच्ची सामगरी छोड़के कम से कम 2 रूपय की लागत पड़ती है। अब कमाई की बात करें तो 8 खंटे रोज मशीन चलाने पर दिन भर में कम से कम 500 से लेकर 600 किलो कीले बनाई जा सकती है। यदि सभी तरह की मैनिफेक्चरिग कोस्ट मिला कर देखा जाए तो प्रती किलोग्राम पर 5 से लेकर 6 रूपय का लाब होता इस तरह महीने भर में 60,000 से लेकर 70,000 रूपय तक कमाया जा सकता है। अब सवाल आता है तयार माल कहां बेचे। तो दोस्तों आप इसकी अच्छी पैकेजिन करके विभिन हार्डवे दुकानों पर 5 किलो 10 किलो के पैकेज तयार करके आसानी से बेच सकते हैं। अपने माल क आसपास के शहरों में सभी बड़े और छोटे हार्डवे दुकान में शुरू में जरा सस्ते दाम पर बेचना सही रहता है। और थोड़े समय बाद मार्किट पकड़ बन जाने पर पुनह बाजार की कीमत पर अपना प्रोड़क्ट बेचा जा सकता है। तो दोस्तों इस त टुंग NO al encontramos कि स्वेल नीए इस तसकता है। कि शुरू जाई कि सेगे लड़े से तेंधा है।